आज की वीडियो में हम आपको सिखाएंगे सूट में जो हमारा कढ़ाई वाला गला होता है उसको कढ़ाई के बराबर से कैसे बनाएं फिनीशिंग से। फुल डिटेल में दोस्तों मैंने आज की वीडियो में आपको सिखा रखा है। छोटी सी वीडियो अच्छे से वॉच करेंगे तो आप एक ही बार में सीख जाएंगे। तो hello guys, Gyan fashion boutique में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज की वीडियो में हम आपको सिखाएंगे अगर आपकी सूट का गला कढ़ाई वाला है उसमें दोस्तों आपकी ब्रोड ज़्यादा आ रही है तो ब्रोड को हम कैसे करेंगे और कढ़ाई के बराबर से गला कैसे बनाएंगे, सारा को दोस्तों आज की वीडियो में हम आपको फुल डिटेल में सिखाएंगे। छोटी सी वीडियो अच्छे से वॉच करेंगे तो आप एक ही बार में सीख जाएंगे। अगर दोस्तों हमारे चैनल पर पहली बार आए, पहली बार हमारी वीडियो देख रहे हैं तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, बेल आइकन को ऑन कर देना, जिससे कि हमारी नई वीडियो को नोटिफिकेशन आपके पास पहुंचते रहे। आइए दोस्तों वीडियो करते हैं स्टार्ट और सीखते हैं कुछ नया। जैसे दोस्तों ये हमारा सूट का गला है, इसमें दोस्तों जो हमारा गला है इसमें हमने सूट की कटिंग नहीं करी है, ठीक है। यहाँ पर हमने सूट की कटिंग नहीं करी है। सबसे पहले हम इसका गला बनाएंगे। अब गला सबसे पहले हम दोस्तों क्यों बना रहे हैं, क्योंकि इसका जो ब्रॉड है उसको हमें कम करना है। ये दोस्तों जो हम गला बनाएंगे वो कढ़ाई के बराबर से बनाएंगे। अगर हम सूट की कटिंग करके पहले बनाते हैं, जैसे हम सूट की कटिंग कर लेते हैं उसके बाद जब हम गला बनाएंगे तो क्या होगा, यहाँ पर हमारा थोड़ा थोड़ा कपड़ा दिखेगा। तो इसलिए दोस्तों हम क्या करेंगे, सबसे पहले हम गले को पहले बनाएंगे कढ़ाई के बराबर से, उसके बाद हम इसकी सूट की कटिंग करेंगे। अब कैसे बनाएंगे कढ़ाई के बराबर से वो मैं आपको समझा देता हूँ। जैसे दोस्तों नॉर्मल जो हमारा है बीच का सेंटर है ये, ठीक है। आपको सेंटर कैसे निकालना है, यहाँ से कढ़ाई के बराबर से इंची टेप रखेंगे और यहाँ से भी रखेंगे। तो यहाँ पर दोस्तों जो आ रहा है हमारा 6 इंच आ रहा है, तो 6 इंच का जो हाफ करेंगे वो इस तरीके से करेंगे 3 इंच, ठीक है। 3 इंच हम निशान लगाएंगे तो ये हमारा सेंटर हो जाएगा। अब ये सेंटर होगा, यहाँ से हम गले की ब्रोड नापेंगे। जैसे हम ये नॉर्मल रखेंगे वो रखेंगे हम 5.5 इंच की गले की ब्रोड। 5.5 इंच का जो गले की ब्रोड रखेंगे, 2.75 इंच रखेंगे सेंटर पे और टोटल नापेंगे हम 5.5 इंच, ठीक है। इस तरीके से जो हमारी ब्रोड रहेगी 5.5 इंच आ गई। तो इस तरीके से जब हम ब्रोड रखते हैं 5.5 इंच तो यहाँ से क्या होता है, हमारा कपड़ा दिखाई देता है। नॉर्मल जो हमारा कपड़ा इधर भी दिखाई दे रहा है, इधर भी दिखाई दे रहा है। तो ये दोस्तों हमारा पूरा ऑल ओवर कपड़ा दिखाई देता है अगर आप सूट कटिंग करके गले को बनाते हैं तब, ठीक है। अब दोस्तों हमें क्या करना है, ये कपड़ा हमें नहीं दिखाना है, दोनों तरफ से कपड़ा नहीं दिखाना है। हमें क्या करना है, गले के बराबर जो हमारी कढ़ाई है उसके बराबर से बनाना है। तो वो कैसे बनाएंगे वो मैं आपको आगे वीडियो में सिखाऊंगा। सबसे पहले आपको देखना है कि सूट को कटिंग नहीं करना है। जब आप कढ़ाई के बराबर से गला बनाएं तो सूट को कटिंग ना करें, कटिंग करने से पहले आपको गला बनाना है। अब कैसे बनाएंगे वो मैं आपको समझा देता हूँ। जैसे नॉर्मल दोबारा से हम सूट को इस तरीके से फोल्ड करेंगे। यहाँ पर क्या देखना है दोस्तों, आपको जो कढ़ाई है, कढ़ाई आपकी एक जैसी बराबर से रहनी चाहिए, आपकी आगे पीछे कढ़ाई ना हो, ठीक है। इस तरीके से देखने के बाद हमें क्या करना है, सबसे पहले लगाना है इस जगह से जो हमारी कढ़ाई है इसके बराबर से जितना भी आपका गला हो उसमें आपको आधा इंच ऐड करना है और यहाँ पर इस तरीके से क्रॉस में निशान लगाना है। जैसे 7 इंच हमारा गला है, आधा इंच हमने ऐड करा, 7.5 इंच पे इस तरीके से कढ़ाई के बराबर से रखेंगे क्रॉस में और यहाँ पर हमें निशान लगाना है, ठीक है। इस जगह से हमारा निशान लग जाएगा।
अब हमें क्या करना है, जो हमारी कढ़ाई है कढ़ाई के बराबर से इंची टेप रखेंगे, ठीक है। यहाँ पर इंची टेप रखेंगे और हमें जो रखना है गले की ब्रोड वो रखनी है 5.5 इंच। तो यहाँ से क्या करेंगे, 2.75 इंच इस तरीके से नापेंगे। कढ़ाई के बराबर से हमने इंची टेप रखना, 2.75 इंच यहाँ से हमने इस तरीके से नाप दिया। अब हमें क्या करना है, इतना जो हमारा कपड़ा एक्स्ट्रा है, यहाँ पर हमारा कपड़ा एक्स्ट्रा आ रहा है इतना, तो इस तरीके से इंची टेप रखेंगे सीधा, यहाँ कढ़ाई के बराबर से रखेंगे। जो हमारा पॉइंट नीचे की तरफ से बराबर से रखते हुए हमें क्या करना है, जो भी हमारा एक्स्ट्रा कपड़ा है उस पर इस तरीके से निशान लगाना है, ठीक है। निशान लगाने के बाद अब हम क्या करेंगे, इसी निशान के ऊपर सिलाई लगा देंगे। ये हमारी सिलाई लग गई। अब यहाँ पर क्या हुआ, जो भी हमारा एक्स्ट्रा कपड़ा होगा वो इस तरीके से इसमें दब जाएगा, ठीक है। अब हम इसे सीधा करेंगे तो इससे क्या हुआ दोस्तों, जो भी हमारा एक्स्ट्रा कपड़ा था वो निकल गया। अब यहाँ पर जैसे नॉर्मल मान के चलते हैं, यहाँ पर जो हमारा मार्जिन आया है इसमें आया है वो आधा इंच है, ठीक है। यहाँ पर जो दबाव देंगे, अगर आपका मार्जिन आधा इंच होता है या फिर 1 इंच होता है, यहाँ से आपका मार्जिन जैसे डबल में इस तरीके से आपका डबल में 1 इंच या 0.75 इंच होता है, तो आपको क्या करना है, इस तरीके से गले की ब्रोड कम कर सकते हैं, ठीक है। अगर आपका 2 से 2.5 इंच तक अगर मार्जिन है तो आप इस तरीके से गला ना बनाएं, क्योंकि यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा झोल आ जाती है। आपको ध्यान रखना है कि इस जगह पे आपकी ज़्यादा झोल नहीं आनी चाहिए, ठीक है। जैसे यहाँ पर हमारा जो भी एक्स्ट्रा मार्जिन था वो इस तरीके से हमारा दब गया है। अब यहाँ पर दोस्तों जो हमारी गले की ब्रोड हो गई वो कढ़ाई के बराबर से इस तरीके से आ जाएगी 5.5 इंच, ठीक है। अब नॉर्मल हम क्या करेंगे, गले को जैसे बनाते हैं उसी तरीके से हमें बनाना है। अब यहाँ पर दोस्तों जैसे हमारी जो सूट की कटिंग होती है तब तो हमारा कपड़ा बच जाता है, ठीक है, तो उसके हिसाब से हम गले को बना देते हैं। लेकिन इसमें हमने सूट की कटिंग नहीं करी है, तो हमने क्या करा है, एक मैचिंग कपड़ा ले लिया है। कई सारा कपड़ा हमारे पास बच जाता है या फिर आपका कस्टमर का या किसी का भी कपड़ा बच जाता है, तो आपको क्या करना है, मैचिंग कपड़ा इस तरीके से देखना है। अगर आपके पास मैचिंग कपड़ा नहीं है तो इसी के नीचे जो सलवार हो, सूट सलवार हो या फिर पैंट प्लाजो, तो उसमें से भी हमारा कपड़ा बचता है, तो उसमें भी आप इस्तेमाल कर सकते हैं गला बनाने के लिए, ठीक है। तो आपको जो कपड़ा लेना है वो इस तरीके से लेना है मैचिंग का। अब यहाँ से दोस्तों जो गला है आपका उसके चारों तरफ से एक जैसा कपड़ा आपका बाहर की तरफ निकलना चाहिए, ठीक है। जैसे मेरा निकल के आ रहा है उसी तरीके से। अब ये सीधी तरफ मैंने कपड़ा रख दिया है, ठीक है। अब कपड़ा रखने के बाद हमें क्या करना है, इसे करना है उल्टा, ठीक है। इस तरीके से उल्टा कर देंगे। उल्टा करने के बाद हमें क्या करना है, इसके ऊपर जो हमारा सेंटर पे सिलाई लगी है इसके ऊपर हम सिलाई लगाएंगे सबसे पहले। इस तरीके से जब हम सिलाई लगा देंगे तो क्या होगा, जो हमारा कपड़ा है नीचे का वो इधर उधर नहीं भागेगा।
इस तरीके से नॉर्मल हमारी इसमें सिलाई लग गई। अब हमें क्या करना है, कढ़ाई के बराबर से जो हमने 7.5 इंच नापा था वो इस तरीके से नापेंगे, ठीक है। यहाँ पर टोटल इस तरीके से नापेंगे, इधर भी हम निशान लगा देंगे और यहाँ से भी क्या करेंगे 7.5 इंच इधर भी क्रॉस में नापेंगे और यहाँ पर भी हम निशान लगा देंगे, ठीक है। और इस निशान को कर देंगे इस तरीके से सीधा। अब यहाँ पर दोस्तों सीधा करेंगे इस तरीके से ये निशान। अब यहाँ पर दोस्तों हमारा एक्स्ट्रा कपड़ा इस जगह, तो हम जब भी कटिंग करेंगे ना सूट की, जब सूट की कटिंग करेंगे तो यहाँ से दोस्तों ये कपड़ा हमारा जो भी एक्स्ट्रा होगा इस जगह का वो कटिंग करके हम हटा देंगे, ठीक है। यहाँ से हमारा सीधा कटिंग हो जाएगा, ऊपर का जो कटिंग होगा वो हट जाएगा हमारा। यहाँ से हमारा शोल्डर कटिंग होगा, यानी कि मेन निशान जो होगा वो हमारा यहाँ से है, ऊपर का जो भी कपड़ा होगा वो कटिंग करके हम हटा देंगे जब हम सूट की कटिंग करेंगे तब। अब यहाँ पर हमारा निशान लग गया। अब हमारी जो कढ़ाई है, कढ़ाई के बराबर से इस तरीके से सीधा निशान कर देंगे, यहाँ से भी कढ़ाई के बराबर से सीधा निशान कर देंगे। अब यहाँ पर निशान लगाने के बाद हमें क्या करना है, नॉर्मल कढ़ाई के बराबर से हमें इसमें सिलाई लगानी है। यहाँ पर दोस्तों नॉर्मल हमने यहाँ पर सिलाई लगा दी है, कपड़ा हमारा अटैच हो गया है। अब हमें क्या करना है, इस गले के हिसाब से आधा इंच का मार्जिन छोड़ते हुए जो भी हमारा एक्स्ट्रा कपड़ा रहेगा वो हमें कटिंग कर देना है। इस तरीके से आपको एक जैसा कपड़ा कटिंग करना है, नीचे आपको कपड़ा ध्यान रखना है कहीं गलती से आपका सूट का कपड़ा ना कट जाए। इस तरीके से आपको अच्छे से कटिंग करने के बाद हमें क्या करना है, जो भी हमारी गले की गुलाई है उस गुलाई तक सिलाई से पहले पहले इस तरीके से क्या करना है, कुटका लगाना है गले में, ठीक है। सिलाई से पहले पहले कुटका लगाएंगे जिससे कि जो हमारा गला बन के आएगा वो फिनिशिंग से आएगा, ठीक है। सिलाई के बाद में आप कुटका ना लगाएं, सिलाई से पहले पहले आपको कुटका लगाना है। यहाँ पर कुटके हमारे लग जाएंगे। अब हमें क्या करना है, सूट को करना है इस तरीके से सीधा। सीधा करने के बाद जो हमारा कपड़ा है ये इस तरफ रहना चाहिए, गले का मार्जिन, ये जो मार्जिन है गले की तरफ कपड़े की तरफ इस तरीके से रहना चाहिए। और ऐसे करते हुए हमें क्या करना है, इसके ऊपर लगानी है सिलाई। एक तरफ मार्जिन रखते हुए हमें इस पर सिलाई लगानी है। यहाँ पर हमने ये सिलाई लगा दी, एक तरफ मार्जिन करते हुए हमने कपड़े की तरफ सिलाई लगा दी है। अब हमें क्या करना है, इस जगह से हमें मार्जिन रखना है 1.5 इंच का, और जो भी हमारा एक्स्ट्रा कपड़ा रहेगा वो हमें इस तरीके से कटिंग कर देना है, ठीक है। एक्स्ट्रा जो भी हमारा कपड़ा रहेगा वो कटिंग कर देंगे 1.5 इंच का मार्जिन दिखाते हुए फिनिशिंग से। अगर दोस्तों आपको सीखना है सिलाई से रिलेटेड और भी वीडियो तो हमारे चैनल पे आके प्लेलिस्ट चेक कर सकते हैं। फिनिशिंग से इस तरीके से कपड़ा हम कटिंग कर देंगे। अब हमें क्या करना है, कपड़ा कटिंग करने के बाद दोबारा से करना है सूट को इस तरीके से उल्टा। उल्टा करने के बाद हमें क्या करना है, जो भी हमारा कपड़ा है इस तरीके से डबल में फोल्ड करेंगे और यहाँ पर हमारा जो सिलाई लगी हुई है उसी के बराबर से इस तरीके से कपड़े को फोल्ड करना है और यहाँ पर लगानी है सिलाई।
इस तरीके से करने के बाद अब हमारा क्या होगा, इस जगह पे हमारी गुलाई है गले में, तो यहाँ पर क्या होगा, जो हमारा कपड़ा है उसमें इस तरीके से चुन्नटें बनेंगी, तो हमें हल्के हल्की चुन्नटें डाल के सिलाई लगानी है। इस तरीके से हमने सिलाई लगा ली। अब हमें दोबारा से पल्ले को सीधा करना है। सीधा करने के बाद इस कपड़े को, जो हमारा एक्स्ट्रा कपड़ा है, इस तरीके से बराबर से फोल्ड करने के बाद इसमें हम कच्ची सिलाई लगा देंगे। ये दोस्तों जो हमारी कच्ची सिलाई लगेगी, गला जब हमारा तुरपाई होगा उसके बाद हमारी ये सिलाई खुल जाएगी। अब यहाँ पर दोस्तों इस तरीके से मैंने कच्ची सिलाई इसमें लगा दी है और जो भी हमारा एक्स्ट्रा कपड़ा है वो इस तरीके से हम कटिंग कर देंगे, ठीक है। और यहाँ पर दोस्तों मैंने जैसे सिखाया उस तरीके से आप गले के बराबर से, जो हमारी कढ़ाई है उसी के बराबर से आप गला फिनीशिंग से बना सकते हैं। लेकिन आपको जब भी सूट कटिंग करना है, जैसे हमने गला बना लिया लेकिन इस सूट की कटिंग नहीं करी हमने, तो यहाँ से क्या करेंगे, जब हम सूट की कटिंग करेंगे तो यहाँ से 7.5 इंच नापेंगे, ठीक है। इस तरीके से नापने के बाद और यहाँ पर दोस्तों ये हमारा रहेगा शोल्डर का निशान। अब जब भी हमारी कटिंग होगी सूट की, वो इस तरीके से शोल्डर की यहाँ पर कटिंग हो जाएगी और ये हमारा एक्स्ट्रा कपड़ा है वो कटिंग होकर हट जाएगा, ठीक है। इस तरीके से ये हमारा आर्मोल बनेगा, यहाँ से इस तरीके से आर्मोल बनेगा, जो हमारा एक्स्ट्रा कपड़ा है वो कटिंग हो जाएगा हमारा। जैसे दोस्तों सूट से कटिंग करने से पहले अगर आप कढ़ाई के बराबर से गला बनाते हैं तो जैसे मैंने आपको सिखाया उस तरीके से आप गला बना सकते हैं और उसके बाद सूट की कटिंग नॉर्मल कर सकते हैं। अगर हमारी वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक जरूर करना। आज की वीडियो में हमने आपको सिखा दिया गले की ब्रोड कैसे कम करें और कढ़ाई के बराबर से हम गला कैसे बना सकते हैं। अगर आपको सिलाई से रिलेटेड वीडियो और भी देखनी है तो इसी वीडियो के स्क्रीन पे वीडियो दिखाई दे रही होंगी, वहां से क्लिक करके आप देख सकते हैं या फिर हमारे चैनल पे आके प्लेलिस्ट चेक कर सकते हैं। अगर आप हमारे चैनल पे पहली बार आए, पहली बार हमारी वीडियो देख रहे हैं तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, बेल आइकन को ऑल कर देना, जिससे कि हमारी नई वीडियो को नोटिफिकेशन आपके पास पहुंचते रहे। Thank you for watching. Video अच्छी लगी हो तो लाइक जरूर करना।